Hello friends, मैं Mansi Maurya and now you are watching M dot M education YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, Alcohol phenols and ether. कौन सा चैप्टर है? Alcohol phenols and ether. और कौन सा part है? Part fourth. It means हम first, second and third part already पढ़ चुके हैं। तो यार मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि हम first, second and third part में क्या क्या पढ़े हैं। ओके, तो फर्स्ट पार्ट में हम पढ़े classification, nomenclature and second part में सेकंड पार्ट में पढ़े nomenclature और यहाँ पे पढ़े हैं थर्ड पार्ट में स्ट्रक्चर ऑफ फंक्शनल ग्रुप। तो आज के वीडियो में हम आपको बता दें प्रिपरेशन ऑफ alcohol हम देखेंगे। तो यार अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। ओके, तो देखते हैं प्रिपरेशन ऑफ alcohol. हमें क्या पढ़ना है? प्रिपरेशन ऑफ alcohol. और और किस मेथड से? फ्रॉम एल्कीन। आपकी बुक में भी होगा फ्रॉम एल्कीन। एल्कीन के थ्रू हम क्या बनाना सीखते हैं? Alcohol. तो यार बहुत सिंपल सा है, बहुत इजी सा है। तो देखिए एल्कीन बोलते किसे हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या है, एल्कीन किसे बोलते हैं? Carbon to carbon double bond, क्या बोलते हैं? एल्कीन बोलते हैं। और यहाँ पे जो रिएक्शन हमें करवानी है, हमें करवाना क्या है? हाइड्रेशन करवाना है। हाइड्रेशन करवाना है। क्या होता है? H two O, water molecule. Water molecule यहाँ पे है, तो यहाँ पे एक बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा जो कि शेयर्ड हो जाएगा। तो देखिए हमें करवाना क्या है यहाँ पे, सिंपल सा हाइड्रेशन करवाना है। तो यहाँ पे as we know carbon to carbon double bond है, तो यहाँ पे हमें स्पष्ट रूप से लूजली बॉन्डेड पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, दिख रहा है ना। ये यहाँ पे एक लूजली बॉन्डेड, ये जो बॉन्ड है ये लूजली बॉन्डेड है। ओके, तो यहाँ पे आपको लूजली बॉन्डेड पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, तो क्या होगा? सिंपली एक कार्बन से आप हाइड्रोजन ऐड कर दोगे, यहाँ पे ये जो बॉन्ड ब्रेक हुआ है, एक कार्बन के साथ हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा और एक कार्बन के साथ क्या ऐड हो जाएगा? O H। बस यहाँ पे इतनी सी ही बात कही गई है। और यहाँ पे आप क्या देख पा रहे हैं, Alcohol का फॉर्मेशन हो चुका है, एल्कीन के थ्रू alcohol का फॉर्मेशन हो चुका है। और किस मेथड से? हाइड्रेशन। हमने यहाँ पे करवाया क्या है? हाइड्रेशन करवाया। ओके, तो देखिए हम आगे पढ़ते हैं एसिड कैटालाइज्ड हाइड्रेशन। हम क्या पढ़ते हैं? Acid catalysed hydration. तो यार देखते हैं, जैसा कि अभी आपने देखा, बस ऐसा सिंपल सा है। तो इसमें आपको दो चीज़ें पढ़नी है, क्या? एक symmetrical alkene and second one unsymmetrical alkene. तो अभी जो आपने जो एग्जाम्पल देखा था लास्ट वाली स्लाइड में, वो तो सिमेट्रिकल एल्कीन रखें, वो सिमेट्रिकल एल्कीन का था, है ना। अच्छा चलिए ठीक है, सिमेट्रिकल एल्कीन बोलते किसे एंड अनसिमेट्रिकल एल्कीन। तो यहाँ देखिए आपको पता है कि एल्कीन बनती कैसे है, डबल बॉन्डेड।
डबल बॉन्ड से, जहाँ double double bonded carbon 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 to carbon double bond हो ना, तो उसे क्या बोलते हैं, एल्कीन बोलते हैं। तो यार ये जो एल्कीन का डबल बॉन्ड होता है ना, इसके दोनों साइड पे hydrogen and carbon number same होने चाहिए। मैंने अभी तक सिर्फ इतना ही बोला है कि सिमेट्रिकल एल्कीन में क्या होता है कि इस डबल बॉन्ड के दोनों साइड पे carbon and hydrogen number same होने चाहिए, उसे क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल एल्कीन। अब अनसिमेट्रिकल एल्कीन की बात कर लें तो अनसिमेट्रिकल एल्कीन में क्या होता है कि ये जो carbon to carbon double bond आप देख रहे हैं ना, ये जो है इक्वल नंबर में नहीं होते हैं। इस डबल बॉन्ड के दोनों साइड पे, मैं क्या बोल रही हूँ ध्यान से सुनिए, डबल बॉन्ड के दोनों साइड पे hydrogen and carbon number same नहीं होते हैं, बस इतनी सी ही बात है। ओके, तो देखिए सिमेट्रिकल एल्कीन, सिमेट्रिकल एल्कीन से हम Alcohol बनाएं, तो चलिए देखते हैं सिमेट्रिकल एल्कीन से Alcohol बना के देखते हैं। Okay, now you have a symmetrical alkene. Okay, अब हमें इसका करवाना क्या है, एसिड कैटालाइज्ड hydration. क्या करवाना है, एसिड कैटालाइज्ड hydration. ओके, देखिए हमें इसमें पढ़ना क्या है इस हाइड्रेशन में। हाइड्रेशन हाइड्रेशन मीन्स आप समझ रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको लास्ट स्लाइड में बताया था, वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन, वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन, बस इतनी सी ही बात है। तो इसमें हमें दो दो चीज़ें पढ़नी है, पता है क्या क्या, एक तो एसिड कैटालाइज्ड हाइड्रेशन और दूसरा हमें क्या पढ़ना है, दूसरा हमें पढ़ना है हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। दूसरा क्या पढ़ना है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। दो चीज़ें यहाँ पे पढ़नी है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। ओके, तो यहाँ पे दोनों में डिफरेंस क्या है, तो देखिए यहाँ पे दोनों ही एल्कीन एल्कीन से बनेंगी, दोनों ही दोनों। यहाँ पे जो है एक हमें क्या पढ़ना है, एसिड कैटालाइज्ड हाइड्रेशन और दूसरा हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पे देखिए दोनों में दोनों में एच टू ओ का एडिशन होना है, बट यहाँ पे डिफरेंस सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इतना है, एसिड कैटालाइज्ड हाइड्रेशन में जो वाटर मॉलिक्यूल का ऐड होगा, जो वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन होगा वो डायरेक्ट होगा, और हाइड्रोबोरेशन में क्या होगा, वही प्रोसेस इनडायरेक्ट वे में होगा। बातें समझ में आ रही है मैं क्या बोल रही हूँ अभी तक? देखिए आपको आगे क्या पढ़ना है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, ये भी एल्कीन में ही हमें पढ़ना है, है ना। तो एल्कीन में दो एल्कीन में टू टाइप से हम जो है Alcohol का फॉर्मेशन करेंगे। एडिशन एडिशन प्रोसेस के ही थ्रू वाटर का वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन करके ही। तो एसिड कैटालाइज्ड हाइड्रेशन में वाटर मॉलिक्यूल का जो एडिशन होगा वो डायरेक्ट वे में होगा और हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में इनडायरेक्ट वे में होगा, वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन इनडायरेक्ट वे में होगा। तो अब ये जो डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट वे में एडिशन हो रहा है वाटर का, तो यार बस हमें यही पढ़ना है। ओके, तो यार इसलिए आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहिए। ओके, तो देखते हैं अभी हमने क्या लिया है, सिमेट्रिकल एल्कीन ले रखी है, तो इसमें तो बहुत ज़्यादा कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, आपको एकदम इजी बहुत आसानी से समझ में आने वाली हैं बातें। तो देखिए यहाँ पे आपके पास क्या है, एक वाटर मॉलिक्यूल है और कुछ नहीं। ओके, बस इतनी सी ही चीज़ें दी गई हैं। और यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, डबल बॉन्ड है, तो यार यहाँ पे क्या है, लूजली बॉन्डेड पाई इलेक्ट्रॉन है, जो बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये क्या हो जाएगा, देखिए एक कार्बन के साथ क्या होगा, हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा और दूसरे कार्बन के साथ क्या हो जाएगा, O H molecule add हो जाएगा। बस इतनी सी ही बात है, Alcohol का फॉर्मेशन हो गया, हो गया Alcohol का फॉर्मेशन। और यहाँ पे ये क्या बन रहा है, इथेनॉल बन रहा है। क्या बन रहा है, इथेनॉल बन रहा है, इथेनॉल ही है ना। तो आपने क्या सीख लिया, सिमेट्रिकल एल्कीन से, सिमेट्रिकल एल्कीन से Alcohol बनाना तो आपने सीख लिया। अब अनसिमेट्रिकल एल्कीन की बात करें, अनसिमेट्रिकल एल्कीन से आप कैसे Alcohol बनाएंगे, अनसिमेट्रिकल एल्कीन। यार अगर आप कॉपी पेन लेके नहीं बैठे हैं तो पहले कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और सारी बातें सारी बातें नोट डाउन करिए। ओके, तो देखते हैं हम फर्स्ट ऑफ ऑल एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन लेते हैं। ओके, अब हमारे पास क्या है, एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन है। ओके, हाँ हम मैकेनिज्म देखेंगे, don't worry don't worry, हम मैकेनिज्म देखेंगे, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए। तो देखिए हम अनसिमेट्रिकल एल्कीन में यहाँ पे क्या यूज करेंगे, मार्कोनिकॉफ रूल के थ्रू। मार्कोनिकॉफ रूल के थ्रू हम क्या देखते हैं, यहाँ पे Alcohol का फॉर्मेशन देखेंगे। ओके, हाइड्रेशन यहाँ पे भी करवाना है, तो आइए चलिए देखते हैं हम क्या है, हाइड्रेशन करवा के देखते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, C H three C H O H C H two H. और ये कौन सा रूल है, मार्कोनिकॉफ रूल, मार्कोनिकॉफ रूल। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपको Alcohol फॉर्म होता दिख तो रहा है, और कौन सा Alcohol यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, सेकेंडरी Alcohol. कौन सा Alcohol फॉर्म हो रहा है यहाँ पे, सेकेंडरी Alcohol फॉर्म हो रहा है। प्राइमरी Alcohol भी मिलेगा आपको, प्राइमरी Alcohol भी फॉर्म होगा, बट किस रूल के अकॉर्डिंग, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग। एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे ऐसे प्राइमरी Alcohol भी फॉर्म होता दिखेगा। बट यार अभी जो है यहाँ पे मैंने सेकेंडरी Alcohol आपको करके दिखाया, प्राइमरी Alcohol बना के दिखाया, लेकिन ये ऐसे हो कैसे गया? तो इसकी मैकेनिज्म में हम सारी बातें सीखते हैं कि आखिर ये जो है, जो ये हाइड्रेशन हुआ है, हाइड्रेशन ये कैसे हुआ है, तो हम देखते हैं। तो यहाँ पे आपको ये तो दिख रहा है कि हाँ यहाँ पे मैंने मार्कोनिकॉफ रूल यूज किया है। ओके, मार्कोनिकॉफ रूल यूज करके क्या बना लिए हैं हम, प्राइम सॉरी सेकेंडरी Alcohol. और वहीं अगर हम एंटी मार्कोनिकॉव रूल यूज करते हैं, एंटी मार्कोनिकॉव रूल यूज करते हैं तो क्या बनता है, प्राइमरी Alcohol. इतनी बातें आपको समझ में आ गई हैं तो बस यार, अगर इतनी बातें समझ में आई हैं तो और थोड़ी देर आप जो है बने रहिए हमारे साथ। हम अभी क्या देखते हैं, मैकेनिज्म देखते हैं। मैकेनिज्म में आपको सारी बातें समझ में आने वाली हैं कि यहाँ पे ये जो प्रोपीन है, ये प्रोपीन ही तो है, अरे इसका आईयूपैक नेम, हाँ ऐसा मत करिएगा कि आप जो है आगे पढ़ते चल रहे हैं और पीछे पीछे वाला पूरा गायब होता जा रहा है, ऐसा मत करिएगा। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ कि आप कॉपी पेन लेके बैठिए, कॉपी पेन लेके बैठिए और बीच बीच में सारी बातें रिवाइज करते रहिए। जो आपने नोट में नोट डाउन किया, आपकी नोट्स में जो नोट डाउन करते चल रहे हैं, इसे बीच बीच में इससे संपर्क बना के रखिए, ओके। और अगर संपर्क टूट गया, जो चीज़ें आपके नोट्स में हैं, नोटबुक में आप जो नोट डाउन कर रहे हैं, अगर उनसे संपर्क टूट गया तब तो भाई एग्जाम में बड़ा बवाल होने वाला है, ओके। तो इसीलिए यार मैं बोलती हूँ कि आप सारी बातें नोट डाउन करिए और उन्हें बीच बीच में पढ़ते रहा करिए, ओके। तो अभी हम क्या देखते हैं, मैकेनिज्म, ओके। तो यार आप बने रहिए हमारे साथ। क्या देखते हैं अभी हम, मैकेनिज्म, आप लिख लीजिए, ओके। अब हम क्या देखते हैं, मैकेनिज्म। किसकी मैकेनिज्म, एल्कीन से Alcohol बनाने की। तो देखिए आपने फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या देखा था, हमारे पास क्या होता है, एक वाटर मॉलिक्यूल होता है प्लस हाइड्रोजन। अब ये जो हाइड्रोजन है इस पे क्या प्रेजेंट है, एक प्लस चार्ज। तो देखिए यार यहाँ पे मैं जितना बोल रही हूँ जितना बोल रही हूँ बस उतना ध्यान से सुनिए और लिखिए। पहले ध्यान से आप सुन लीजिए फिर उसके बाद लिखिएगा, ओके। पहले आप सारी बातें समझ लीजिए और यार मैं गारंटी करती हूँ आपको, बस आपका कंसंट्रेशन यहाँ पे होना चाहिए, आपको सारी बातें समझ में आएंगी, सारी बातें समझ में आएंगी, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ओके। परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है बस। तो देखिए यहाँ पे क्या है, प्लस चार्ज है, ओके। तो यहाँ पे ये दोनों जब ऐड हो जाएंगे तो ये हाइड्रोनियम आयन बन जाएगा। इस ऑक्सीजन पे क्या आ गया, अब ये दोनों जब ऐड हुए तो इस पे क्या बन आ गया, ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आ गया एक। अब ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आ गया तो भाई अब जो है ये तो रहा स्टेप फर्स्ट, ये कौन सा स्टेप था, ये स्टेप फर्स्ट था। अब हम सेकंड स्टेप में देखते हैं। अब हम लेते हैं एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन, ओके। अब हम क्या लेते हैं, एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन, ओके। और हमारे पास क्या है, एच थ्री ओ है, क्या है, एच थ्री ओ। तो हम इसे थोड़ा सा अलग अलग लिख लेते हैं जिससे आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। और इस ऑक्सीजन पे क्या है, एक ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज है तो इसे भी लिख लो, ऑक्सीजन पे अगर प्लस चार्ज है तो। तो देखिए यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है। अब यार एक बात और मान के चलो कि अब ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज बना है, है ना, और ऑक्सीजन क्या है, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, ऑक्सीजन हमेशा मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है। तो यार अब आप खुद सोचिए कि oxygen is a more electronegative, But now it's have a plus charge. अब ऑक्सीजन पे क्या आ गया है, प्लस चार्ज आ गया है, जो कि इसे क्या कर रहा है, अनस्टेबल कर रहा है। ऑक्सीजन जो है बहुत स्टेबल होता था भाई, इलेक्ट्रोनिगेटिव है, एक अच्छा इलेक्ट्रोनिगेटिव है, इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बहुत अच्छी है। अच्छा, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी मीन्स क्या होता है, इलेक्ट्रोनिगेटिव क्या होता है? कुछ नहीं कुछ नहीं, बस इतना होता है कि इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी को क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रोनिगेटिव बोलते हैं। क्या मैंने बोला अभी तक? इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी को क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बोलते हैं। ओके, इतना समझ में आया आपको? तो ये जो इलेक्ट्रो ये जो ऑक्सीजन है ये मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव था, बट इस पर भी प्लस चार्ज आ गया, तो ये इसे जो है प्लस चार्ज इसे बड़ा अनस्टेबल बना रहा है। तो अब कोई भी होगा, अगर कोई चीज़ें उसे अनस्टेबल बना रही है तो वो खुद उसे हटाकर उसे हटाना चाहेगा। कोई भी होगा अगर उसे अनस्टेबल बना रहा है तो वो जो है उस चीज़ को हटाने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे ये प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज इसे अनस्टेबल कर रहा है, तो ऑब्वियसली तो ये ऑक्सीजन इसे हटाने की कोशिश करेगा करेगा है ना। तो ये ऑक्सीजन क्या करेगा, इस बॉन्ड को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। ओके, इस बॉन्ड को जब ये अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा तो यहाँ पे एक चीज़ आप और देख रहे हैं, यहाँ पे क्या है, double bond, double bond, double bond है ना। तो इसमें से एक बॉन्ड कैसा है, लूजली बॉन्ड, लूजली बॉन्डेड है। इस डबल बॉन्ड में एक बॉन्ड कैसा है, लूजली बॉन्डेड है। तो अब आपको यहाँ पे लूजली बॉन्डेड पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, है ना। तो क्या होगा कि ये जो है, अब आपको यहाँ पे लूजली बॉन्डेड पाई इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, तो ये जो है अपना इलेक्ट्रॉन लेके इस कार्बन पे मूव कर जाएगा। ओके, मैंने अभी तक आपको जितनी बातें बताई यार बहुत आराम से बता रही हूँ, तो यार आपको समझ में भी आनी चाहिए। ओके, तो ये बॉन्ड क्या करेगा, लूजली बॉन्डेड जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये कार्बन की तरफ मूव कर जाएगा। ओके, इतनी बातें आपको समझ में आ रही हैं। तो यहाँ पे जो ये लूजली बॉन्डेड पाई इलेक्ट्रॉन है जब ये इधर पे मूव कर गया, ओके, तो इसकी हेल्प से इसकी हेल्प से ये जो हाइड्रोजन यहाँ पे जो यहाँ पे जो डबल बॉन्ड में एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन की हेल्प से ये हाइड्रोजन ये हाइड्रोजन क्या करेगा, इस कार्बन के साथ ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आपको इतनी बातें समझ में आई भाई। ये बॉन्ड तो अब ऑक्सीजन ले चुका है, ये बॉन्ड जो है ऑक्सीजन ऑक्सीजन यहाँ पे जो था ये बॉन्ड अपनी ओर अट्रैक्ट कर चुका है, तो हाइड्रोजन बचा। तो ये हाइड्रोजन जो है यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ था उसकी हेल्प से कहाँ पे ऐड हो जाएगा, इस कार्बन से ऐड हो जाएगा। इतनी बातें आपको समझ में आ रही हैं? तो यार अगर इतनी बातें आपको समझ में आ रही हैं तो आगे की बातें समझ पाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। और यहाँ पे मैंने बताया ही क्या है, आपको बातें समझ में ऑब्वियसली आई होंगी यार। क्यों?
क्योंकि देखिए मैं आपको फिर से एक बार बोल देती हूँ, यहाँ पे जो है ये जो एच थ्री ओ था ना, इसी इसी का स्ट्रक्चर मैंने खोल दिया। ओके, तो यहाँ पे आपको पहले पहले भी प्लस चार्ज ऑक्सीजन पे दिखा था, वही प्लस चार्ज मैंने यहाँ पे भी लगा दिया है। अब ये प्लस चार्ज इसे क्या बना रहा है, अनस्टेबल बना रहा है। तो ये ऑक्सीजन ये ऑक्सीजन जल्दी से जल्दी स्टेबल होने की कोशिश करेगा। तो ये ऑक्सीजन स्टेबल होने के चक्कर में इस यहाँ पे ये जो बॉन्ड है ना, ये वाला बॉन्ड हाइड्रोजन से जो ऐड है बॉन्ड, इसे अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा। तो ये हाइड्रोजन अकेला बचा। तो यहाँ पे आपने पाई बॉन्ड सॉरी तो यहाँ पे आपने डबल बॉन्ड देखा था, carbon to carbon double bond दिख रहा है। तो अब आपको ये भी पता है कि carbon to carbon double bond में एक बॉन्ड क्या होता है, लूजली बॉन्डेड होता है। तो वहाँ पे क्या होता है, पाई बॉन्ड होता है। ओके, तो ये पाई बॉन्ड, ये ये बॉन्ड जब इस कार्बन पे अट्रैक्ट हुआ, कार्बन कार्बन पे जब ऐड हुआ, तो यहाँ जो इलेक्ट्रॉन था उस इलेक्ट्रॉन की हेल्प से ये हाइड्रोजन इस कार्बन से ऐड हो गया। तो यार यहाँ पे क्या फॉर्म हो रहा है, बस उतनी बातें देखिए, यहाँ पे क्या फॉर्म हो रहा है, C H three C H और सी एच थ्री। चलिए ठीक है, मैं इस हाइड्रोजन को अलग से ऐड कर देती हूँ। इस हाइड्रोजन को अलग से इसलिए मैं ऐड कर दे रही हूँ क्योंकि ये अभी अभी नया नया जुड़ा है ना, ये हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन, यहाँ वाला ये हाइड्रोजन नया नया जुड़ा है ना, तो इसलिए मैं इसे अलग से ऐड कर देती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखिए अब इस कार्बन पे कार्बन पे प्लस चार्ज है जी, बिल्कुल है। अब यहाँ दूसरे, अब यहाँ इस कार्बन पे क्या है, प्लस चार्ज है, तो ये टू डिग्री कार्बोकैटायन बन रहा है, बन रहा है बिल्कुल। और यहाँ पे अब आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि यहाँ पे प्राइमरी कार्बोकैटायन भी तो बन सकता था। प्राइमरी कार्बोकैटायन कैसे बन सकता था भाई? अब जो यहाँ पे ये बॉन्ड ब्रेक हुआ है, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड जितना ये डबल बॉन्ड जितना इससे ऐड है उतना इस वाले कार्बन से भी तो ऐड है। अब यहाँ पे ऐसी कोई बाउंडेशन तो है नहीं कि भाई ये बॉन्ड जब ब्रेक होगा तो ये इलेक्ट्रॉन इधर ही इस कार्बन से ही ऐड होगा। अरे इधर भी तो ऐड हो सकता है, ये कार्बन जो है, सॉरी ये बॉन्ड जो है इस कार्बन से भी तो ऐड हो सकता है, ऐड हो सकता है, बिल्कुल ऐड हो सकता है। तो देखिए तब क्या बनेगा, फर्स्ट डिग्री कार्बोकैटायन बन जाएगा। कैसे, सी एच थ्री। तो यहाँ पे ये जो हाइड्रोजन है, ये जो हाइड्रोजन है ना, इस वाले कार्बन से ऐड हो जाएगा, इस वाले कार्बन से। क्यों इस वाले हाइड्रोजन से? क्योंकि ये ऑक्सीजन, यहाँ पे ये सारे प्रोसेस तो वही होने हैं कि भाई ये ऑक्सीजन खुद को स्टेबल करेगा, ये वाला बॉन्ड लेके ऑक्सीजन खुद को स्टेबल करेगा, लेकिन ये हाइड्रोजन इस वाले कार्बन से ऐड होने के बजाय फिर इस वाले कार्बन से ऐड होंगे। क्यों ऐसा क्यों होगा? क्योंकि ये बॉन्ड ब्रेक होने के बाद कहाँ पे शिफ्ट हो रहा है, इस वाले कार्बन से। तो क्या होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी एच टू हो जाएगा। तो चलिए मैं ये हाइड्रोजन अलग से ऐड कर देती हूँ और ये सी एच टू और इस पर क्या आ गया, प्लस चार्ज। तो ये बन नहीं गया फर्स्ट डिग्री कार्बोकैटायन, बन गया फर्स्ट डिग्री कार्बोकैटायन। तो यार उम्मीद करती हूँ इतनी बातें समझ में आई होंगी। तो अब हम चलते हैं, ये तो सेकंड स्टेप रहा। अब आगे हम चलिए देखते हैं, आगे हम क्या देखते हैं। यहाँ पे इतनी बातें आपको समझ में आई। तो देखिए यहाँ पे इतना ज़रा याद रखिएगा, यहाँ पे जो फॉर्म हुआ है ना इतना याद रखिए बस अभी आप, अगर आपको सारी बातें समझ में आई हैं तो। देखिए यहाँ पे क्या है, आपको सी एच थ्री मिला था, फिर उसके बाद क्या मिला था सी एच, और जिस पे क्या था एक प्लस चार्ज था। फिर उसके बाद क्या था C H two, C H two वही सी एच टू था और एक हाइड्रोजन हमारे पास अलग से ऐड हुआ था। कहाँ वाला हाइड्रोजन ऐड हुआ था, वाटर मॉलिक्यूल वाला, अरे सॉरी वाटर मॉलिक्यूल वाला नहीं, हाइड्रोनियम आयन वाला। हाइड्रोनियम आयन का हाइड्रोनियम आयन का एक हाइड्रोजन ऐड हुआ था, है ना, ये हाइड्रोजन वहीं से हमने लिया था। तो अब हम इस मैकेनिज्म को आगे बढ़ाएं तो देखिए, अब देखिए हाइड्रोनियम आयन जो है, हाइड्रोनियम आयन उसमें क्या था, एच थ्री ओ था। तो एक हाइड्रोजन तो यहाँ पे दे दिया, एक हाइड्रोजन जब यहाँ पे दे दिया तो इसके पास बचा क्या है, वाटर मॉलिक्यूल बचा है, एच टू ओ बचा है। अब ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर है। ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है जी बिल्कुल है। तो अब यहाँ पे इस कार्बन के पास क्या देख रहे हैं आप, प्लस चार्ज है। आप इस कार्बन के पास क्या देख रहे हैं, इस कार्बन के पास है प्लस चार्ज। अब इस कार्बन को क्या है, इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। तो ये ऑक्सीजन ये क्या करेगा, ये वाटर मॉलिक्यूल, वाटर मॉलिक्यूल अपना इलेक्ट्रॉन इसे डोनेट करेगा, किसे, इस वाले कार्बन को। क्या करेगा, ये अपना इलेक्ट्रॉन इस वाले कार्बन को डोनेट करेगा। तब देखिए क्या होता है आगे, देखिए यहाँ पे फिर क्या फॉर्म होगा, आपको क्या मिलेगा। हम मैकेनिज्म को आगे बढ़ाएं तो देखिए सी एच और यहाँ पे सी एच थ्री है ना, इतनी चीजें हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या था, ऑक्सीजन था और इससे क्या ऐड थे, दो हाइड्रोजन। अब यार यहाँ पे देखिए इस पे प्लस चार्ज फिर से वापस आ चुका है, प्लस चार्ज वापस आ चुका है। पूछिए क्यों प्लस चार्ज इस पे वापस आ चुका है, क्योंकि इसने अपने इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को नहीं दे दिए थे। अब ये फिर से वैसे ही अनस्टेबल हो गया। अब ये कार्बन फिर से, सॉरी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन फिर से अनस्टेबल हो गया। अब ये ऑक्सीजन अब जल्दी से जल्दी खुद को स्टेबल करना चाहेगा, तो ये बॉन्ड ब्रेक करके ये खुद अट्रैक्ट कर लेगा ऑक्सीजन, ये बॉन्ड जो है ब्रेक करके खुद अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा। तो अभी ये हाइड्रोजन बचा अकेले, तो ये क्या करेगा, ये वाटर मॉलिक्यूल से रिएक्शन करके क्या बना लेगा, हाइड्रोनियम आयन बना लेगा। फिर से यहाँ पे ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आपको दिख रहा होगा, है ना।
अब ये देखिए वाटर में यहाँ पे ऑक्सीजन पे लोन पेयर होता है, और यहाँ पे देखिए इस हाइड्रोजन के पास क्या था, प्लस चार्ज, हाइड्रोजन के पास प्लस चार्ज था, तो ये हाइड्रोजन इसके साथ ऐड होके क्या बना लेगा, हाइड्रोनियम आयन। तो अब देखिए आगे के स्टेप देखिए, अब आपके पास क्या फॉर्म हो जा रहा है, alcohol C H three C H O H और यहाँ पे क्या सी एच थ्री। आपके पास यहाँ पे क्या फॉर्म हो रहा है, सेकेंडरी Alcohol फॉर्म हो रहा है, और क्या रिलीज क्या हो रहा है, hydronium ion, hydronium ion release हो रहा है। यहाँ पे ध्यान दीजिए जरा, हाइड्रोनियम आयन रिलीज हो रहा है। और या यहाँ पे रूल कौन सा लग रहा है, मार्कोनिकॉव रूल, मार्कोनिकॉव रूल लग रहा है, कभी मत भूलिएगा, मार्कोनिकॉव्स रूल, मार्कोनिकॉव्स रूल लग रहा है उस इसमें। ओके, इसमें कौन सा रूल लग रहा है, मार्कोनिकॉव्स रूल लग रहा है। और कौन सा Alcohol प्रिपेयर हो रहा है यहाँ पे, कौन सा Alcohol प्रिपेयर हो रहा है, सेकेंडरी Alcohol प्रिपेयर हो रहा है। ओके, ध्यान रखिएगा यहाँ पे कौन सा Alcohol प्रिपेयर हो रहा है, सेकेंडरी Alcohol. तो यार उम्मीद करती हूँ आपको मैकेनिज्म भी समझ में आई होगी। ओके, और यार आनी क्यों नहीं चाहिए, मैंने आपको एक एक स्टेप बहुत अच्छे से क्लियरली तरीके से एकदम समझाया है। और हाँ, अभी हमें क्या पढ़ना है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, hydroboration oxidation, hydroboration hydroboration oxidation. तो यार इसे हम पढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट में। ओके, और हाँ, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए। ओके, और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाया करिए, वरना क्या होता है ना कि आप पढ़ भी लेते हैं और वीडियो समझ में भी आ जाता है आपको, बट आप लाइक नहीं करते हो, ना ना ही कुछ कमेंट में बोलते हो कि हाँ समझ में आया या नहीं। तो यार प्लीज़ अगर आपको वीडियो समझ में आया तो लाइक कर दीजिए, और आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। If you want to more videos so friends like and subscribe M dot M education YouTube channel, and thank you thank you for watching this video. Bye bye.